हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं rankplus the learning app और मैं हूं Chandan sir. Dear all student, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं एक वैकेंसी के बारे में। बहुत अच्छी वैकेंसी आई है ओडिशा से, osssc से, Odisha subordinate staff selection commission O triple S P 2023 में ये वैकेंसी निकाला है। ये वैकेंसी, इस वैकेंसी में सब, इस वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट की आज बात होगी वो होगा syllabus के, जो ओडिशा के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं या बाहर के भी जो एलिजिबल हैं करने के लिए। और यदि आपने अप्लाई कर दिया है तो आप इस वैकेंसी के लिए प्रिपेयर होगे कैसे, कैसे आपके प्रिपरेशन होगी, क्या क्या सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्या syllabus होगा, कैसे एग्जाम्स होंगे, कितने मार्क्स का एग्जाम होगा, निगेटिव मार्किंग होगी कि नहीं होगी, किस लैंग्वेज में एग्जाम होगा, this all things will be discuss in this video. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और डिटेल में बात करते हैं। सब जो टेस्ट होगा, जो एग्जाम होगा, उसकी प्लान कैसे होगी, किस प्रकार के रेशियो में एग्जाम होंगे। तो इसमें भी दो पार्ट होगा, एक टेक्निकल पार्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और एक नॉन टेक्निकल पार्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल नंबर ऑफ एमसीक्यूज पूछे क्या जाएंगे, मल्टीपल चॉइस ऑफ क्वेश्चन MCQs ही पूछे जाएगा, ठीक है। और इस एमसीक्यूज में जो है आपको 100 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 100 मार्क्स के लिए, जिसमें कि 60, 25, 10 एंड 5 ये चार पार्ट जो है आपको क्वेश्चंस के हैं। समझते हैं क्या क्या है। जो 60 मार्क्स पूछा जाएगा आपको क्वेश्चन, जो आपने डीएमएलटी किया है, जो डीएमएलटी का syllabus था उसके थ्योरी से पूछा जाएगा, ठीक है। किससे पूछा जाएगा sir? As per subject of the theory. जो है 25 मार्क्स है वो वही जो आपने प्रैक्टिकल किया है डीएमएलटी में ही जो प्रैक्टिकल होते हैं उनसे पूछा जाएगा। मतलब कि 60 और 25, 85 मार्क्स जो है इस बार जो है आपको टेक्निकल पार्ट से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। लेकिन इसमें आपको याद रखना है थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों मेंशन्ड है। हालांकि हम लोग जो पढ़ाते हैं थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों आ जाता है उसमें। प्रैक्टिकल और भी अच्छा नॉलेज आपको तब मिलता है जब आप लेबोरेटरी में काम करते हो। मैं हमेशा इसीलिए कहता हूं कि वैकेंसी की प्रिपरेशन करना है तो केवल घर पे रह के नहीं करना चाहिए, आपको साथ में प्रैक्टिकल करते रहना चाहिए। क्यों प्रैक्टिकल से क्वेश्चन पूछते हैं? क्योंकि सिलेक्शन होने के बाद तो आपको टेस्ट ही करना है ना। हालांकि आपको पढ़ाया हमारे पास ये पूरा जाता है 85 मार्क्स का। 10 मार्क्स का जो है वो आपको एचएससी हायर सेकेंडरी बोर्ड के लेवल पर जो है, हायर सेकेंडरी क्लास के लेवल पर अर्थमेटिक पूछे जाएंगे, मतलब कि मैथ के क्वेश्चन पूछा जाएगा 10 नंबर का, 10 क्वेश्चन कब का, एक से लेकर 10वीं क्लास तक, 1 से लेकर 10th class तक के, ठीक है। और 5 मार्क्स जो लास्ट में पूछे जाएंगे वो भी आपको एचएससी लेवल से इंग्लिश के क्वेश्चन पूछा जाएगा सर, जिसमें कि इंग्लिश ग्रामर का होगा, narration, voice, tense, verb, adverb, subjective, यही सब होंगे, ठीक है। तो 10 और 5 15 नंबर जो हो गया वो आपको 15 मार्क्स जो हो गया आपको ये हो गया नॉन टेक्निकल का। नॉन टेक्निकल में बेसिकली 1 से लेकर 10th class तक के मैथ होगा और 5 नंबर की इंग्लिश होगी, यही syllabus है। अब आपको फोकस करके पढ़ना है दोनों चीजों को। देखिए ये चीजें तो बहुत हार्ड नहीं आती है और ये बहुत इजी आएगा, वो आप सोल्व कर लोगे, लेकिन प्रैक्टिस आप कर लेना। ये 1 से 10 तक मैथ पढ़ोगे तो उतना सोल्व कर ही लेते हैं। <coughs> लॉट ऑफ मैथ मैट्रिक्स और इंग्लिश के चैनल जो है यूट्यूब पे आप पढ़ सकते हो। नहीं भी है तो एक से टेंथ क्लास के कोई भी osssc के एक बुक्स उठा लो। बुक्स के लिए हमने कई वीडियो बना चुके हैं कि मैथ के लिए क्या बुक्स ले सकते हैं, रीजनिंग के लिए क्या। हालांकि उतना इसमें आपको नॉन टेक्निकल पढ़ने की जरूरत है नहीं, केवल इंग्लिश, इंग्लिश तो ऐसे भी सॉल्व कर लोगे जिनको थोड़ी बहुत अच्छी इंग्लिश होगी, नहीं होगी तो ग्रामर उठा लो, इंग्लिश ग्रामर जो है उसको पढ़ लेना। इंग्लिश ग्रामर में जितने सारे भी होते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच है, वर्ब है, एडवर्ब है, नाउन है, प्रोनाउन है, टेंस है, वॉइस है, नरेशन है, पार्ट्स ऑफ स्पीच है, देन आपको उसमें सिनोनिम्स है, एंटोनियम्स है, ये सारे जो नॉर्मल होते हो पढ़ लेना। और वोकेबलरी से कोई एक दो अगर क्वेश्चन आ गया तो इन द सेंस ऑफ आपको वोकेबलरी याद होगी तो उसको तो अभी याद कर नहीं पाओगे। ये जनरल है मैथ और साइंस, इसको कर सकते हो। अब 85 मार्क्स का जो टेक्निकल पार्ट आएगा, बोलोगे इसका syllabus क्या होगा, इन्होंने इसको भी मेंशन किया, थोड़ा और डिटेल में जान लेते हैं कि नेगेटिव मार्किंग वगैरह क्या क्या सिनेरियो है। <coughs> इन्होंने मेंशन किया है कि जो syllabus होगा रिटन टेस्ट का, the syllabus will of the medical laboratory technology, जो डीएमएलटी का syllabus होता है, स्टैंडर्ड syllabus, क्या इन्होंने मेंशन किया है, स्टैंडर्ड syllabus. ऐसा नहीं कोई लो पल्लो किसी भी कॉलेज का syllabus होगा उसको पढ़ लेंगे डीएमएलटी का तो हो जाएगा, काम चलाओ नहीं। तो आपको स्टैंडर्ड syllabus यदि पढ़ना है तो आप rankplus the learning app download करना, वहां पर लैब फाउंडेशन 1.0 या 2.0 दोनों में syllabus मेंशन है। syllabus के लिए आपको कोई पैसा वैसा नहीं देना, जिनके पास syllabus हो तो ठीक है, डीएमएलटी का नहीं है तो लैब फाउंडेशन 1.0 या 2.0 किसी का भी syllabus आप डाउनलोड कर लेना और syllabus को डाउनलोड करके प्रिंट करवा लो, और उस syllabus में जितने कंटेंट दिया गया है, क्योंकि स्टैंडर्ड syllabus ऑफ डीएमएलटी से क्वेश्चंस आपको आना है, वो सारे टॉपिक आप पढ़ लोगे, आपका प्रिपरेशन हो गया और अनदर कहीं कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब इसमें आता है कि एग्जाम एमसीक्यू बेस पे होगा तो एग्जाम ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन मोड से होगा सर। और यहां पर इन्होंने मेंशन किया है कि ओएमआर से भी हो सकता है या कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी भी हो सकता है, लेकिन ये एक क्लियर तब आपको मेंशन करेंगे जब आपका टेस्ट, अ, लेटर आ जाएगा, मतलब एडमिट कार्ड आ जाएगा। उस एडमिट कार्ड में मेंशन कर देंगे कि the exact mode of written test will be mention in the letter, mention in the notified letter. जो आपको लेटर एडमिट कार्ड मिलेगा उसमें मेंशन रहेगा कि आपको टेस्ट सीबीटी पे होना है या ओएमआर से होना है, तो उसको लेकर बहुत ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना। हाँ, एक चीज उन्होंने क्लियर मेंशन किया है कि जो एग्जाम दोगे उसमें नेगेटिव मार्किंग होगी, और नेगेटिव मार्किंग कितनी होगी सर, 0.25 मार्क्स नेगेटिव मार्किंग होगी, यानी 4 करेक्ट क्वेश्चन गलत होगा तो एक सही मार्क्स एक नंबर कट जाएगा आप। तो 0.25 मार्क्स जो है नेगेटिव मार्किंग है, इसको आप मेंशन करके चलोगे। अब स्टैंडर्ड syllabus हमें पढ़ना है डीएमएलटी के, तो कैसे पढ़ेंगे? जो उड़ीसा के स्टूडेंट है, यदि आपके पास कंटेंट है बुक्स है, नोट्स हैं पहले के पढ़े हुए, आपने पढ़ाई अच्छी करी है, तो आप बेफिक्र अपने पास से प्रिपरेशन करो, उन सभी को रिवीजन करना स्टार्ट करो। जो syllabus मैंने rankplus ऐप पर दिया है उसको आप डाउनलोड कर लो। rankplus का स्पेलिंग यहाँ पर भी है, इससे भी कर सकते हो, या नहीं तो आपको अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो rank plus the learning app play store पर सर्च करना आ जाएगा, तो ऐप को डाउनलोड कर लो। उस ऐप का इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया लिंक, वहां से भी डाउनलोड कर लो और डाउनलोड करके syllabus कम से कम डाउनलोड प्रिंट निकलवा लो। syllabus प्रिंट निकलवा लोगे तो उससे आप वो सारे कंटेंट जो टॉपिक मेंशन है वो पढ़ सकते हो आप, क्योंकि पहले पता होना चाहिए ना क्या क्या टॉपिक पढ़ना। ठीक है, अगर जो बच्चे नहीं हैं जिनके पास कंटेंट और यदि सही में प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इसी ऐप पर एक बैच अवेलेबल है, लैब फाउंडेशन बैच 2.0, 1.0, जो क्योंकि आपका एग्जाम नजदीक है, दो महीने के अंदर है, तो ये 1.0 बैच जो है कंप्लीट syllabus जो है वहां पढ़ाया जा चुका है। ये आपको कंप्लीट हो गया था आज से छह महीना पहले ही। तो सभी लेक्चर्स जो हैं आपको लगभग 400 से भी ज्यादा, सवा चार, साढ़े चार सौ लेक्चर्स जो है वहां पर रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल हैं, उनके नोट्स अवेलेबल हैं। जैसे ही इसे परचेज करोगे, परचेज करते के साथ सारे के सारे video lectures and notes open हो जाएगा और आप अपनी लेक्चर, लेक्चर प्रिपरेशन लेक्चर वन से स्टार्ट कर सकते हो, सीरियल वाइज सभी सब्जेक्ट के लेक्चर वहां अवेलेबल है। अब एमसीक्यूज भी वहीं पर अवेलेबल हैं, आप दोनों से पढ़ के अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। पहले थ्योरी पढ़ो फिर एमसीक्यूज पढ़ो, केवल एमसीक्यूज से नहीं होगा। पढ़ने के लिए चूंकि आपके पास अभी सितंबर है, सितंबर भी फिनिश होने वाला है, अक्टूबर नवंबर लगभग दो महीने आपको इसी के ड्यूरिंग पढ़ना है। तो दो महीने पढ़ने के लिए आपको एक दिन में लगभग से सात से आठ घंटे का समय निकालो, सात घंटे मिनिमम, छह से सात घंटे आपको पढ़ना होगा, तभी अच्छा प्रिपरेशन कर सकते हो, क्योंकि काम चलाओ प्रिपरेशन करने से कुछ होता नहीं। तो आप इस बैच को भी परचेज करके अपने प्रिपरेशन कर सकते हो। अब कुछ बच्चे जो हैं इस वैकेंसी के आगे के भी अगर प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप उसके लिए प्रिपरेशन के लिए lab foundation 2.0 बैच ज्वाइन करना, क्योंकि वो न्यू बैच है, वो अभी पढ़ाया जा रहा है नए फॉर्मेट में, और वो आपको लॉन्ग टर्म के वैकेंसी के लिए आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। अभी के रिसेंट वैकेंसी के लिए ए बैच। कुछ बच्चे जो हैं वो कहते हैं कि सर हमें केवल एमसीक्यूज पढ़ना है, थ्योरी नहीं पढ़नी, थ्योरी और प्रैक्टिकल के लिए इसको पढ़ना है। अगर केवल एमसीक्यूज ही पढ़ना है तो एमसीक्यूज क्लासेस जो है rank plus the learning app पर जो है वो आपको फ्री दिया जाता है। उसके लिए आपको क्या करना है, rankplus ऐप पर जो है फ्री क्लासेस भी अवेलेबल हैं। ऐप जैसे ही डाउनलोड करोगे, नीचे साइड में आप देखना मेनू बार दिया होगा, कॉर्नर में एक लाइब्रेरी का सेक्शन है, आप लाइब्रेरी सेक्शन पे जाना, वहां पे सारे के सारे MCQs videos and PDF notes free of cost available है। तो आप या तो उसको फ्री भी पढ़ सकते हो, और नहीं अगर आपने थ्योरी प्रैक्टिकल स्ट्रांग वे में प्रिपरेशन करके इसको जॉब लेना है, क्योंकि देखो वैकेंसी चाहे कोई भी स्टेट हो बार बार नहीं आता है, आपको अपॉर्चुनिटी मिली है तो इस बात को कह के मत छोड़ दो कि पता नहीं मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, मैं पढ़ पाऊंगा कि नहीं पाऊंगा। अरे एक तबीयत से पत्थर उछालो तो सही, देखो शायद वो भी आसमान में सुराख कर सकता है, लेकिन आप पत्थर ही तबीयत से नहीं उछालोगे तो कैसे सुराख करेगा, कैसे आप छेद कर सकते हो आसमान में। तो तैयारी स्टार्ट तो करो, प्रिपरेशन स्टार्ट तो करो। हमारे पास कई सारे ऐसे स्टूडेंट आए हैं जो पंद्रह साल से तैयारी कर रहे थे और सिलेक्शन नहीं हो रहा था, और हमारे पास छह महीने पढ़े और उनका सिलेक्शन हुआ। अब मैं ऐसा नहीं कर रहा हूं कि मेरे पास पढ़ने से केवल सिलेक्शन हो जाएगा, केवल क्लास ज्वाइन कर लेने से हो जाएगा, आपको पढ़ना पड़ेगा। पंद्रह साल से जिसको सिलेक्शन नहीं हो रहा था उसको छह महीने में क्यों हो गया? क्योंकि हमारे पास कुछ बच्चे जो दो साल से पढ़ रहे अभी नहीं हुआ। लॉट ऑफ फैक्टर है उनके कि नहीं हुआ तो भी और हुआ तो भी, क्योंकि होते के साथ उसने उस कंसिस्टेंसी से पढ़ाई करी। केवल क्लास ज्वाइन करने से नहीं होता है। आप पढ़ाई को समय दोगे, आप उसको जो है जितना एनालिसिस करोगे, जितना प्रिपरेशन करोगे, जितना लेक्चर्स देखोगे, जितना नोट्स पढ़ोगे, जितना रिवीजन करोगे, तब ना आपके माइंड में आएगा सर, तभी तो आप क्वेश्चन सोल्व कर पाओगे। तो इस प्रकार से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो और एक बेटर प्रिपरेशन करो। जो नए बच्चे ऐप में ज्वाइन कर रहे हैं वो टू पॉइंट ओ बैच ज्वाइन करना, जो फर्दर वैकेंसी के लिए कर रहे हैं। मिलते हैं नए क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ। होप सो आपकी सारी कंफ्यूजन इसमें क्लियर हो गई होगी। अगर फिर भी कुछ कंफ्यूजन रिमेनिंग है, पहले एक बार पूरी वीडियो देखो, वीडियो देख लेने के बाद भी अगर रिमेनिंग, मुझे नहीं लगता कि रहेगा, लेकिन रहता है, तो आप कमेंट में ऑफ कोर्स पूछ सकते हो क्वेश्चन। मिलते हैं नए क्लास में नए टॉपिक के साथ। Thank you, thank you so much.